नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूट्व चनल ग्लोबल अटोमी नेटवरक में आप सभी का स्वाकत है दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे अटोमी की जियो ब्रिश है उसके बारे में अटोमी का जो टूथ ब्रिश है और काफी बढ़ी है इंटरनेशनल क्वालिटी में तो ये ब्रिश है थोड़े दिन बाद ये काफी हाड है ये ब्रिश बहुत हाड है और ये थोड़ा उससे सोफ्ट है ठीक है और ये वाला ब्रिश है ये भी काफी हाड है इसके जो टीथ आप देख रहे है ठीक है तो जितने भी ब्रिश है उनके टीथ फैल जाते है एक टाइम गजो यह जो बोक्स आप देख रहे हैं इसमें टूटल में का आथ बिशाता है और एक सेट आता है तो एट प्रेश रहे हैं वह किस परकार से यह इस का तो तूथ चाहिए यह आप देख रहे हैं यह इसका टूथफ्रेश है यह टूथफ्रेश है किस प्रकार से डिफरेंट है उसके बारे मैं डिसकस करेंगे इसके जो आप ये देख रहे हो टीथ ये जो ब्रिशल्स देख रहे हैं ब्रिशल्स ये ब्रिशल्स गोल्डन आयोनिक स्लिम ब्रिशल्स बोलते हैं इसको ठीक है तो इस आप देख सकते हैं सबसे बड़ी चीज तो यह है इसका साइज ज्यादा बड़ा है और इसके काफी सोफ्ट है और जो और आप देखते हो बिश। उनके आप कंपेर कर सकते हो तो और इसमें जो पैट मैटिल यूज उसाथ जो की हैजनिक मैटियल होता हुता है ब्लास्टिक यह पुरा प्लास्टीक और जो डाइमेंड कट है यह जो कट आप देख लेख रहे हैं। डाइमेंड कट हो ते में इसमें। टिक है। बीलकुल डाइमेंड कट का डिजैन क्याइन की आ गया है। और इसकी कम्पनी कोbok D energetic company बनाती यह सबसे पहले depreciate company इसकी काफी इसली है। छोल्टन पाउडर के ब्रुस मैंने होते हैं, गोल्डन पाउडर जैसे मैंने बता है और सुपर सिलिम ब्रुस बोलते हैं ठीक है और इसके बारे में मैं ओर डिसकस करूँगा कि इसके क्या फाइदे हैं टूथरस को अगर आप यूज करते हैं इसको क्या फाइदे तो सबसे पहले मैं उताने चाहूंगा इस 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 सुपर से लिंपर शॉफ्ट और फ्लक्सिबल बिशेशन 0.18 mm थिकनेस इसके होती ह होता है ठीक है और जो टीथ है और गंस है जो ब्रिश करने के बाद गंस बगरा जम जाते हैं टीथ में उसको एक सेट में आर्ट होते हैं और इसके अंदर क्या क्या होता है इसको मैनुफैक्ट्रिंग कर रही है और इसको ब्रिशल में मैटियल यूज होता है उसको बोलते हैं PBT और टेम्परेचर 60 डिग्री सेंटेग्रेट हो जाता है और कैप इसका पीपी है ठीक है और इसमें फाइद है क्या है इसका यह पहले बात तो यह बताना चाहता है सुपर स्लिम ब्रुष है सुपर स्लिम ब्रुष है सोफ्ट एंड फ्लक्षिबल ब्रिशल्स इन 0.18 mm थिकने से हैं जो कि और इफेक्टिवली रिमूव करता है प्लेक को और जितने भी जो दात है उनमें डीप रिफ्रेश करके जो फिलिंग्स है आपके जो टीथ की और वो गम्स की जो ब्रिश करने के बाद जो फिलिंग्स आती है बहुत अच्छी आती टीथ एजिली क्लिन हो जाते है और एंटी आप देख रहे हैं इसको दो महिने होगे यूज करते हैं लेकिन इसके जो टीथ है ऐसे कैसे हैं जैसे क्या आप देख रहे हैं ऐसे कैसे टीथ है और इसके अंदर कुछ भी नहीं है यहां पर कुछ भी जमानी होता बाकी ब्रिशिश में इसके जो इंसाइड का जो पार्ट और easy grip handle होता है, सबसे बड़ी चीजी है, easily environment free है, तो ये बुरिशिश आप use कर सकते है, reasonable price में, अभी international dollar price अलग से चल रहा है, Korean market का price अलग से चल रहा है, जो जो country में ये अटो में लांच हो चुचके, अभी 13 country में अफिशली लांच हो चुचके, तो अलग लग country का अलग लग price है, और जब इंडिया में लांच होगा, October November के असपास, तब इसका price भी आपको पता लग जाएगा, at present, आप जो price हो अलग लग sites पर जाकर के देख सकते हैं, अलग लग country के उपर, तो दोस्तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तो, और इस चैन